Hello friends, welcome to EveryExam Trick. दोस्तों, यदि आप UPPSC से संबंधित किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो यह वीडियो आपके लिए होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में जानेंगे कि ro aro का 2016 में जो अब एग्ज़ाम हुआ था उसका अभिलेखन सत्यापन कब होगा, और दोस्तों यहाँ पे जो ro aro 2021 का एग्ज़ाम है वह कब लिया जाएगा, pcs का एग्ज़ाम कब होगा, इन सभी चीज़ों के बारे में आज क्या लेटेस्ट जानकारी निकल के सामने आ रही है आपको बताया जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। उससे पहले दोस्तों, यदि आप नए हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे तो तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिए, मात्र एक सेकंड का समय लगेगा। उसके बाद आप जुड़ जाएंगे, फिर कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों देखिए, यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है, जल्द घोषित होंगी परीक्षाओं, स्थगित परीक्षाओं की नई तिथियाँ। तो यहाँ पे बात किया जा रहा है UPPSC संशोधित परीक्षा कैलेंडर जारी करने की कर रही है तैयारी। आपको पता है कि यहाँ पे मैंने कुछ दिन पहले ही न्यूज़ बताया था कि यहाँ पे मिड ऑफ जून में, मिड ऑफ जून मतलब 15 जून तक यह परीक्षा कैलेंडर घोषित कर दिया जाएगा। जो भी एग्ज़ाम्स कैंसिल हुए थे उनसे, उनके डेट से संबंधित कि उनका एग्ज़ाम कब लिया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो UPPSC 2016 का एग्ज़ाम हुआ था, 2016 में जो UPPSC का एग्ज़ाम हुआ था उसका जो है अभिलेखन सत्यापन कब होने वाला है। तो यहाँ पे साफ-साफ बताया गया है कि 28 से 30 जून के मध्य यह अभिलेखन सत्यापन लिया जाएगा। उससे पहले दोस्तों यह 22 से 25 अप्रैल तक प्रस्तावित था, लेकिन बाद में कोरोना के कारण टाल दिया गया था। तो अब इसका जो संशोधित डेट है यह 28 से 30 दिसंबर जून के मध्य जो है अभिलेखन सत्यापन कराया जाएगा। तो 2016 में जो भी चयनित स्टूडेंट्स हैं वह 28 से 30 जून के मध्य जो है अपना अभिलेखन सत्यापन करा सकते हैं ro aro exam से संबंधित। तो दोस्तों ये डेट घोषित कर दिया गया है ro aro से संबंधित। और दोस्तों ro aro 2021 का एग्जाम जो है 1 अगस्त को प्रस्तावित है और 80% चांसेस यही है कि 1 अगस्त को लिया जाए। तो दोस्तों यहाँ पे जो सामने निकल के बात आ रही है, यहाँ पे देखिए, हालांकि संशोधित, यहाँ पे लिखा गया है कि हालांकि संशोधित परीक्षा कैलेंडर जारी होने पर जुलाई से दिसंबर तक पूर्व निर्धारित परीक्षाओं की तिथियां भी प्रभावित होंगी। तो ऐसा नहीं है कि जो है जो डेट पहले से निर्धारित है वह उसी डेट होगा, क्योंकि देखिए दो pcs का एग्ज़ाम जो होना था तो उसमें प्री परी एग्ज़ाम था, उसके बाद मेंस एग्ज़ाम था, तो मेंस एग्ज़ाम को भी जुलाई से दिसंबर के बीच में रखा गया था। तो बहुत सारे ऐसे एग्ज़ाम्स हैं जिनका प्री ही कैंसिल हो गया, तो मेंस निश्चित तौर से डेट प्रभावित होगा ही होगा। तो दोस्तों ऐसा और जो प्री एग्जामिनेशन है तो अधिकतर संभावना यही है कि जिनके प्री लेने हैं जुलाई से दिसंबर के मध्य में, वह उसी डेट में लिए जाने की संभावनाएँ अधिक है। ठीक है, तो आप अपनी तैयारी बनाए रखिए। 1 अगस्त को होने की संभावना ro aro की एकदम है। तो यहाँ पे देखिए ये चीज़ निकल के सामने आ रही है। और दोस्तों यह भी बताया गया है कि आपका जो एग्ज़ाम होगा वह अगस्त से अक्टूबर के मध्य ले लिया जाएगा। जो भी परीक्षाएं अभी निरस्त हुई हैं उन सभी परीक्षाओं का परीक्षाओं को जो है अगस्त से अक्टूबर के मध्य ले लेने के लिए यहाँ पे बताया जा रहा है। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद और चैनल पे बने रहिएगा। जब भी कोई लेटेस्ट जानकारी निकल के सामने आएगी तो सबसे पहले आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।